सारे बरतन जो आप देख रहे हो माँ भी दोग रहा हुए सारे रात के बरतन बची हुए लोग एक बात बताओ आप लोग भी कपड़ा दो तो आपको जिंसी सबसे हाड लगता दोने में क्लास ती बचरा आनू की भुजिया तो इसको भी बना लेंगे और टाइम के गाइस ब बताने वालो और दिखाने वाला जो इससे पहले मैंने आज तक कभी भी अपने चैनल पर नहीं बताया तो आज मैं इस वीडियो में अपने डेली लाइफ पर दिखाने वालो कि मैं एक दिन में कौन-कौन से काम करता तो वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है और तो काफी मोटिवेशनल होगी जहां तक मुझे पता है तो आप लोग जरू कहीं न कहीं मोटिवेट होगा तो मुझे काफी अच्छा लगेगा तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं लुक्त वाइस वन सगेंड बेक तो मां यूडियो चैनल वीकेड़ी व्लॉग अप लोगों को पहले ही बता देता हूं कि जो भी मेरा अभी डेली लाइफ है अभी मेरे ममी पापा गाउं गया है इसलिए दो महीनी से लगए नो महीनी होने वाले तो इस सारे काम मैं और मेर मेरी चोटी सिस्टर साम का सारा काम करती तो एक बात और अगर किसी मेरे भाई के मन में कोशन आता कि भाई आप एस अब दिखा के बताना क्या चाहता तो मैं एक चीजी बोलुआ गाइस यह सचाही है जो आपको दिखा रहो तो चलो फिर इस इंट्रस्टिंग वीडियो को देखो काफी मज़ा आएगा मतलग पहली बार मां शेयर कर रहा आप लोगे साथ तो वीडियो को फूरा देखना मेरे दिन की सुरुआत हो चुकी गाइज और जस्ट मैं अभी अभी सो के उठाओ तो अभी टाइम होरे मॉर्निंग के साथ बच के दस मिनट हो आप सभी लोग भी उठगेंगे तो मुझे सारे के सारे विष्टर फोल्ड करके रखने पड़ेंगे क्योंकि मैं सोता हूँ छ घर्मियों में ऐसा नहीं हो सकता तो चलो फटापट विष्टर फोल्ड करता हूँ इसको नीचे ले आना और नीचे हमारे बहुत से काम इंतजार करने तो वीडियो काफी इंटरस्टिंग है तो चलो अब चलते सीता नीचे साथ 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 बज़े सो के उठने गवाद सबसे पहले मैं मुहा दोता हूँ और फ्रेस होके जाता हूँ समाल लिने जो भी घर के लिए मतलब खाना बनाने में काम होता है या फिर दू-दू जो भी लाना होता हूँ उसको लाके रख देता हूँ फिर इसके बाद में सबसे आदे जो यहां पे चडिया रहती चावल घाल है डाना भी डाला दाना कम खाएगी और चावल इनको बहुत जादे पसंदा थोड़े दिर में यहां पर चडिया जाएगे बहुत सारी हूँ देखो आ गया तो भहुत छोटे जोड़े बढ़ होते है ने order है का नाम में जी सबम सोबहते सी सब्सक्राइब v ing to wash में, इसलिए तूसल नषब कर देख घृचान हमें पुआफे अहसं कि चैनल मैं उसलिए ने इसलिए रात को भीट ने, मिized तो देखो आपको बरतन क्लीन करने आता नहीं आता आप लोग गाइस कमेंट करके जरूर बताना तो चलो चाहता है आप लोग म्यूजिक करो काफी टाइम लगता वैसे तो बैट यहां पर काफी फास्ट मैं कर दूंगा चलो इंजॉए करो बरतन मैंने धोलिया गाइज और अभी बनाना मुझे खाना तो खाना बनाना इस्पेशली मुझे पसंद अगर मुझसे आप पूछोगे तो क्यूंकि मुझे काफी सालों का एक्सपिरेंस है मैं खाना कभी ना कभी बनाते आता हो तो खाना बनाने में मुझसे कोई मिस्टेक नहीं होने वाला इस बात कि आफ टैंसल मतले ना कि भाई खाना कैसे बनाओगे तो खाना बनाने से पहले एक कॉमन सा प्रॉब्लम होता आप सभी किसांत होता होगा कि खाना आखिर बनाए क्या यहीं सोचने में आदा एक घंटा चले आता और मेरी छोटी सुवा क्या बनेगा तो यह बहुत यहारा प्रॉब्लम रहता है बट मैंने रात को डिसाइड कर लिया था कि सुवा क्या बनाना तो सुवा मैं बनाने वाला हूँ आज डाल चावल और आलू की भुजिया और स्पेशल में है पापड तो चलो फटा फट बनाते सबसे पहले मैं काट आप देख सकते हो मैं कि मुझे काट ने आता गाना किस तरीके से कि अलग तरीम होसाộc मैं काट आसा कर लीता हूं हमारे अलू की भुजिया आ पर कट ऊकी है और मिमया मनाना चावल तो चावल मैंने गलास नापके葉 डाल लाँ जो की ड honour बनाने वाले तो इसमें पानी डाल के फट्टा फट्ट दूलेँ तो वैसे मैं बार दोता हूं और नम्री होता तो चलो चाल बूल को भी चड़ा देते हैं कि यहां अप इसला में चाल बनने के लगें जब तक चाल बनने का उससे पाल को प् sensor में और हाया की दाल और इसके बस्ताई बारें इसके अंदर हम थोड़ा सा नमक और डालेंगे थोड़ी सी हली इन दोनों को डालेंगे इस पर लगा देंगे धकन और चार-पांच सीटी तक इसको पगने के लिए छोड़ दिंगे तो देखो दाल हमारी बनके तयार हो गई है अभी तक हम ने बनाया है चावल बनीरा और डाल हमारा बन चुका तो अब बनाएंगे अपने लिए पापड तो सबसे पहले कड़ाई में तेल डाली आपने और पापड को तोड़ लिए क्यों काफी बड़े बड़े पापड है तो फटा फट इसको तोड़ते और तेल में ड आज अध्यक लसुन और मिर्ची की तो देख लो इन सभी को फ्राइ कर रहे हैं अभी हम बनाने वाले है भुजिया हमारा लास्ट तीर पचरा आलू की भुजिया तो इसको बना लेंगे और टाइम के गाइस बात करें तो अभी टाइम हो रहा है नो साड़े नो एक्ट मैंन चलाते रहे हैं तो गाइस क्या देख रहा है आप लोग आपके आखों पर यकीन नहीं है कि आपके व्लोगर भाई ने इतना अच्छा खाना बना के आप लोगों दिखा दिया जो की दाल चावल भुजिया पापड़ है मतलब मस्त दिख रहा है गाइस क्या सोचे आप दोते हैं और इसके बाद जो का में स्टार्ट होने वाला ना वाई वह काफी हाड काम है मेरे लिए मतलब आपको आगे एक्स्प्लेंद करूं आप बहुती बड़ा काम है दिखाओं का कौन सा काम करता हूं आप लोग बात बताओ आप लोग भी कपड़ा दो तो आपको जि संस में बहुत मैंनत लगता है यहां पर काफी मैनत करने के बाद फाइनिल हमारा कपड़ा दोल चुका और अभी से सुकाना च्छत पर बाल्टी में ले जाते हैं तो गई जिस काम की मैं बात कर रहा था कि मतलब सबसे बड़ा काम करने वाला आगे वह आपके आपके के सामन यस गाइस पानी भरना मतलब पानी भरना इतना चैलेंजिंग होता है हर रोज मेरे लिए कि मालो एक जंग लड़ने के बरावर है मतलब नीचे जाओ पानी भरो इता एक तो पानी आता हूँ पर चड़ा के लाओ फिर बाद में पाइप से पानी भरो काम करो फिर स्टोर के अब करको मतलब दिमाह कर चाता पानी भरते बरते gotta आपका इसलिया एक दो घंटा तो पानी चले जागा मतलब टाइम चली जा आपका पानी भरते बरते और कि सिरी पानी गंदा आ गया पानी नहीं आ रहा पानी कम मिला मतलब भूछ से प्रॉब्लम मैं जो बी आए इस दिस हाड काम है सबसे मतलब मुश्किल वड़ा काम होता है पानी भरना क्योंकि खड़े रो खड़े रो पानी के लिए और भरते रो दिमाग खरबाता तो चलो पानी सबसे पहले फटा-फट भर लेता हो बहुत ले जो भी है और आपको मिलता हो भाई मतलब करना मुश्किल इतना हड लगता ह Dare यहा बता हॉख सूब में यहांने सारे अपने खतम कर लिए मतलब wysyimborne जो बरतन दोना था खाना बनाना था हो और सबसे जो चैलेंजिंग काम होता हमारे लिए पानी भरना क्योंकि पानी भरते वक्त गाइस पानी भरना पड़ता हमें और जो घर के काम करना होता उसको निप्टाना होता फिर वापीस से पानी हमें स्टोर करके रखना होता तो यह स इतना सारा काम तब पानी परन्दे के चक्कर में मोटर थोड़ा एक्ष्टा चल गया माली जिए 15 मिनट या फिर आधा गंट एक्ष्टा चल गया हो क्योंकि हम आज थोड़ा जादे कर लिए दो दो बार मैंने बर्दन दोया बैट आपको एकी बार दिखाया हूं तो इस वह स मतलब negativity मेरे पास आती है फिर मुझे कोई सुनाता है ना कि भाई तू मतलब ऐसा कर रहा ऐसा निकर रहा तो उस वक्तों काफी गुसा आता मुझे बट खुद को कंट्रोल कर लेता हो और कहीं ना कहीं मेरा एक प्लस पॉइंट है कि मैं अपने विल पावर को और मोटिवेट करता है उन्दर से कि भाई जो भी हो रहा ना मतलब सामने से तो मैं कोई सुना रहा है और कहीं ना कहीं मतलब गलत बोला तो अपने आपको मतलब कुछ जादे मोटिवेट करता हो कि इसका जवाब मैं दूँगा उस वक्त तो मुझे काफी गुसा आता बट अपने आपको कं पड़े मैं राइडी बस यह है फिलिंग्स को उतना एक्स्प्लें नहीं कर सकते कैमरों के सामने आप रूबर रूव हो तो समझाता आपको अच्छे से वाइस यही ती अभी दोपेर तक की कहानी और नाव इस टाइम अपडेट 12.45 बार बच के 45 मिनिट हो चुके और अभी और वहाँ पर मेरी 4 गंटे की सिफ्ट होती है फिर वहाँ से जब मेरा ओफ होगा 11 बजे जब भी आपको दिखाऊँगा इस खाली टाइम में क्या करते जैसा कि घरा कोई काम होगा वो निपताऊँगा वरना फिर वीडियो बनाना होता है तो मिलता हूँ मैं सिधा 6.6 के आ सो फाइनल गाइस मैं आज शोगो अपने जॉब लोकेशन पर दीमाट चलो नदर पंचिंग करता फिर दिखाता आपको मिट लक्षा है लक्की तो सबसे पहले साइकिल पार्क करते तो फिर मापको दिखाता पंचिंग आपको तो यह अपनी प्यारी साइकल की पार्किंग ह अबेसा में पर साइकल पर करते हुआ है और यह पार्किंग है डीमाट का तो यहाँ होती है पंचिंग और नाव टाइम अपडेट 6.48 तो पंचिंग कर दिया और पसीने देख कितने है मतलब साइकल चला के आर तो पसीना पिसीना पर हो गया तो बैग अभी लोकर हो रखके जाएंगे होने सिफ्ट पर जो कि होने वाले चार गंटे का आपको मिलूँगा सिदा 11 बजे के आसपास चार गंटे के सिफ्ट हमारी ओवर हो चुकिया और अब टाइम हो रहा है 10.50 यह दस बस के 50 मिनट हो आप दे चुपके फूरा रात हो चुका है तो अब लिग लिग ल एक बार डीमाइट का ओवर्वी देता हूँ देखो कुछ ऐसी बिल्डिंग है डीमाइट की और पूरा बिल्डिंग हम काम करते हैं फर्स्ट फ्लोर पे और यहां पे एंट्री अपने का पंच आउट करने आना है वहां पर बिल्कुल सामने देखो जहां पर घड़ी लगी पड़िया तो आपका दिखा तो चलो सिदा हूँ चलते हैं तो फटाप पंच आउट कर दे टाइम देख लो हो गया 10.45 दस चोगो नुच हो गया है अभी एक्जाक्ट टाइम ह तो अभी तक आप लोगो जो भी देखा मेरा डेली लाइफ मतलब इस वीडियो मैंने मॉर्निंग से लेकर साथ बचे से लेकर रात के ग्यारा साड़े ग्यारा विजता का व्लोग होना आया जो कि अभी मेरा डेली लाइफ कुछ इसी परकार सा जा रहा और जैसा भी जा रह आप लोगों करना चाहिए तो आप लोग एक अच्छा सा कमेंट करें बताना कि आप लोगों वीडियो में क्या अच्छा लगा ऐसे किसी मस्त वीडियो में मिलेंगे जब तक के लिए टेक केर और अल्वेस कीप स्माइलिए